Hello, namaste. I am Dr Jyoti Jangale. Welcome you all on my channel Ayurveda and Health. Today I am going to talk on basic of Prakriti. Prakriti is unique concept of Ayurveda. अभी स्क्रीन पे आपको जो फोटो दिख रहा है उसे ध्यान से देखिए। इस फोटो में अलग-अलग तरह के लोग दिखाई दे रहे हैं। उनमें से कुछ लोगों के बाल स्ट्रेट है, कुछ लोगों के बाल कर्ली है, कुछ लोगों के स्किन कलर वाइट है, कुछ कुछ लोगों का स्किन कलर डार्क है। ये जो अट्रीब्यूट्स या फिर कैरेक्टर्स है, ऐसे ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स और अट्रीब्यूट्स मिलके प्रकृति बनती है। ये कैसे बनती है हम आगे देखेंगे। So basically what is Prakriti? Prakriti is self nature, स्वभाव, और Prakriti is to understand our selves. Prakriti ये दोषों से बनती है। अभी दोष कौन-कौन से हैं? Ayurveda में प्रकृति की तरह ही और एक कंसेप्ट है, त्रिदोष। ये दोष है वात, पित्त और कफ। ये वात, पित्त, कफ जब भी इक्विलिब्रियम स्टेट में होते हैं, इनका होम्योस्टेसिस होता है तो उसे स्वस्थ कहा जाता है, और इनका इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाता है तो उसे इल हेल्थ या फिर अस्वस्थ कहा जाता है। Formation of Prakriti. अब ये प्रकृति बनती कैसी है? At the time of conception sperm and ovum, शुक्र एंड स्त्री बीज, इनका संयोग होता है। वो संयोग के वक्त जिन दोषों की उत्कटता होती है, जो दोष प्रीडोमिनेंटली होते हैं, उस तरह की प्रकृति बच्चे की बनती है। तो ये दोषों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है प्रकृति के फॉर्मेशन में। अभी एक बार प्रकृति फॉर्म हो गई तो प्रकृति नेवर चेंजेस, प्रकृति कभी बदलती नहीं है। आगे जाके आपको इन अट्रीब्यूट्स में कुछ चेंजेस नज़र आते हैं तो वो होते हैं वैकृत दोषों के वजह से। प्रकृति जिन दोषों से बनती है उसे हम प्राकृत दोष कहते हैं, और उसमें जो चेंजेस होते हैं वो होते हैं वैकृत दोषों की वजह से। तो प्रकृति नेवर changes. Types of प्रकृति। तो अकॉर्डिंग टू Ayurveda शारीरिक प्रकृति सात प्रकार की बताई गई है। वात दोष के प्रीडोमिनेंस से जो बनती है उसे कहते हैं वातज प्रकृति। पित्त दोष के प्रीडोमिनेंस से जो बनती है उसे कहते हैं पित्तज प्रकृति। वैसे ही जो कफ दोष के प्रीडोमिनेंस से बनेगी उसे कहते हैं कफज प्रकृति। तो इसके बाद आती है दो दो दोषों के कॉम्बिनेशन से। सो कॉम्बिनेशन ऑफ वात पित्त, कॉम्बिनेशन ऑफ कफ पित्त एंड कॉम्बिनेशन ऑफ कफ वात। और आखिर में आती है त्रिदोषज प्रकृति। सो कॉम्बिनेशन ऑफ वात पित्त कफ। प्रकृति का ज्ञान हमें क्यों होना चाहिए, Importance of प्रकृति क्या है, वो देखते हैं।
सबसे पहला आहार विहार। प्रकृति पता है तो उस हिसाब से हमें अपना आहार विहार पता चलता है। Diet and lifestyle. तो आहार में अगर वात प्रकृति की व्यक्ति है तो उसे किन रसों का सेवन करना चाहिए, खाना स्नेह युक्त लेना है या रूखा लेना है, ये सब हमें प्रकृति के ज्ञान से पता चलता है। Lifestyle, विहार, नहाने का पानी ठंडा लेना है या गर्म लेना है, ये चीज़ें हमें पता चलती है प्रकृति के ज्ञान से। तो Lifestyle एंड Diet, इनके लिए भी प्रकृति का ज्ञान होना अच्छी बात है। Susceptibility of the diseases, future में हमें कौन-कौन से व्याधि हो सकते हैं, ये भी हमें प्रकृति की वजह से पता चलता है। तो वात प्रकृति के व्यक्तियों को कौन सी व्याधि हो सकती है, पित्त प्रकृति के लोग होते हैं उनको बार-बार स्टोमेटाइटिस यानी मुखपाक Ayurveda में कहा जाता है, मुंह आना, तो ये बार-बार होता है। तो ये आपको कैसे पता चलेगा अगर आपको प्रकृति का ज्ञान है तो? टू नो द prognosis, कोई डिसीज हुआ है तो वो जल्दी ठीक होगा या टाइम लेगा, ये हमें प्रकृति के ज्ञान से पता चलता है। समझो वात प्रकृति की व्यक्ति है और उसे वात दोष की डिसीज हुई है तो वो ट्रीट होने में टाइम जाता है। उसके अपोजिट अगर वात प्रकृति की व्यक्ति को कफ दोष की डिसीज हुई है तो वो जल्दी ट्रीट होती है। तो prognosis ऑफ the disease हमें पता चलता है प्रकृति के ज्ञान से। To evaluate mental status, patient की मानसिक स्थिति हमें इससे पता चलती है, तो इसके लिए भी प्रकृति का ज्ञान होना ज़रूरी है। रसायन चिकित्सा, रिजुवेनेशन थेरेपीज, इसके लिए अलग-अलग दवाइयाँ दी जाती हैं, जैसे च्यवनप्राश है, त्रिफला रसायन है। तो कौन से प्रकृति में कौन सा एडवाइस करना है ये पता करने के लिए हमें प्रकृति का ज्ञान होना ज़रूरी है। Determination of drug doses, समझो वात पित्त कफ तीन प्रकृति के लोग हैं, अगर हमें मेडिसिन उन्हें देना है तो अगर कोई मेडिसिन उष्ण तीक्ष्ण गुण का है तो वो हमें पित्त प्रकृति के व्यक्ति को देते वक्त उसका डोज कम करना पड़ता है, क्योंकि उन्हें उससे तकलीफ होने का चांस होता है। उसके अपोजिट अगर कफ प्रकृति की व्यक्ति है तो उष्ण तीक्ष्ण मेडिसिन है तो उनको हम ज़्यादा क्वांटिटी में देंगे। So determination of drug doses के लिए भी प्रकृति का ज्ञान होना ज़रूरी है। टू एडवाइस Panchkarma, Ayurveda में अलग-अलग Panchkarma बताए गए हैं। त्रिदोष है वात पित्त कफ, हर एक दोष के लिए इसका अलग-अलग Panchkarma बताया गया है। तो अगर मुझे प्रकृति पता है तो कौन सा Panchkarma करना है मैं बता सकती हूँ। तो वात प्रकृति के लोगों में बस्ती, पित्त प्रकृति के लोगों में विरेचन और कफ प्रकृति के लोगों में वमन, ये Panchkarma एडवाइस किया जाता है। आज के वीडियो में मैंने प्रकृति का बेसिक बताने की कोशिश की है। अगले वीडियो में वात प्रकृति, पित्त प्रकृति, कफ प्रकृति, इसका हम डिटेल वीडियो करने वाले हैं। आज के वीडियो में अगर आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। धन्यवाद।